नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और ऑन डिमांड वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। और दोस्तों, ये जो वीडियो है मुझे बहुत ही इमरजेंसी में बनाना पड़ा क्योंकि इस चीज़ की जो डिमांड है वो इतने ज़्यादा व्यूअर्स अभी तक कर चुके हैं। कोई कह रहा है कि fever के अंदर होम्योपैथिक केस टेकिंग कैसी करनी है, fever के केस का मैनेजमेंट कैसे करना है, कोई बोल रहा है इंटरमिटेंट fever पे वीडियो बनाइए, कोई बोल रहा है कि how to manage fever by homoeopathy पे आप वीडियो बनाइए। और तो और इनफैक्ट कुछ दूसरी field other than homeopathic field के डॉक्टर्स भी पूछ रहे हैं कि sir how to deal with fever. तो दोस्तों आप सबका स्वागत है आज के इसी ऑन डिमांड वीडियो में, जो है what should be our clinical approach in the case of fever. कि fever में हमको एज ए डॉक्टर हमको क्या करना है। अब देखिए, कुछ बातें जो व्यूअर्स ने मेरे से शेयर करी हैं, कमेंट सेक्शन में भी करी हैं और कुछ जो लोग मेरे को डायरेक्ट अप्रोच कर पाए उनने भी करी हैं। बोले सर fever का केस आता है तो फिर हमारा दिमाग तो बिल्कुल एकदम हम बिल्कुल ब्रेन फैक्सा आ जाता है, हमको समझ में नहीं आता कि fever के केस को हम कहाँ से डील करें, किस तरह से डील करें। और दोस्तों ये जो वीडियो है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो है। इसके अंदर मैं fever के बारे में पूरी अप्रोच आपको समझाऊंगा कि जब केस आपके पास fever का आ रहा है तो आपके दिमाग में क्या पैदा होना चाहिए एज ए डॉक्टर और आपको किस तरह से आपको उसका अप्रोच रखना चाहिए। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। The first thing जो हमारे के दिमाग के अंदर एक केस ऑफ fever को देख के आना चाहिए वो ये है कि what is the definition of fever. Fever होता क्या है? हम जनरली इतना ज़्यादा उसको देख के बिल्कुल एकदम ब्लैकआउट हो जाते हैं कि हम बहुत सारी बेसिक चीज़ों को भूल जाते हैं। और दोस्तों आप देखिएगा ये बेसिक चीज़ों जब मैं आपको आज अभी से ये जितनी भी देर का वीडियो है मैं क्लियर करूंगा तो अभी आपका fever को लेके क्या परसेप्शन है और at the end of the video आपका fever को लेकर क्या परसेप्शन होगा, इसके बीच में आपको फ़र्क आप खुद कर पाएंगे। तो what is fever? Fever होता क्या है भाई? Fever कब आता है कि जब fever का मतलब है कि our body has been attacked by any exogenous noxious agent. Exogenous मतलब शरीर के बाहर से कोई तत्व ने हमारे शरीर के ऊपर हमला करा था और जब भी हमारी बॉडी उस एजेंट से लड़ती है, डिफेंस मैकेनिज्म एक्टिवेट होता है, तब हमें fever आता है। बस ये इतना सा ही है fever. कि fever का मतलब है कि हम जब भी हमारा शरीर अपने आप को डिफेंड कर रहा होता है किसी भी एंटीजन के अगेंस्ट में, अब उस एंटीजन को से लड़ने के दो तरीके हैं। पहला, एंटीबॉडी बना लो तो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन से उसको ख़त्म कर देंगे, ये भी डिफेंस मैकेनिज्म है। और दूसरा फेगोसाइटोसिस की जो टी सेल्स we sales होती हैं, तो सेल मेडिएटेड जो इम्यूनिटी का रिस्पॉन्स होता है कि वो जो जाके उस पैथोजन को खा जाएंगे। इन द दोनों, in the both cases there will be the response and this response is known as the fever. जो कब आता है? जब भी एंटीजन और एंटीबॉडी, जब भी पैथोजन बाहर से आने वाली चीज़ और शरीर उसको डिफेंड करने के लिए रोकने की कोशिश करता है, और उस दौरान, इस पूरे कांड के दौरान जो रिस्पॉन्स आता है, that response is known as the fever. तो ये पहली चीज़ हमारे दिमाग में आना चाहिए कि fever है मतलब इसके शरीर पे कहीं ना कहीं कोई ना कोई एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन चल रहा है, कहीं ना कहीं इसका शरीर जो है किसी भी इन्फेक्शन या फिर इन्फेक्शन या फिर कोई भी नॉक्सियस एजेंट से लड़ रहा है। तो this, this is the first thing which should be born in our mind. The second thing, cause of the fever. क्या कॉज है? मेरे कहने का मतलब locate the site of infection. समझिए, बड़ा सा-, साधारण सा काम है। अब जब अगर मैं ये जानता हूँ कि fever का केस मेरे पास आ रहा है, मतलब इसकी बॉडी में कहीं तो भी इन्फेक्शन हुआ है, या इसकी बॉडी कोई ना कोई नॉक्सियस एजेंट से किसी ना किसी चीज़ को एंटीजन समझ के उससे लड़ रही है, तो the second task is कि भाई वो जो कांड हुआ है वो कहाँ पे हो रहा है। It is as simple as that, because fever can not be produced as such. मतलब कभी भी fever बिना बात के काली पीली के बुखार आते हैं, वो भी मैं बताऊंगा, वो वीडियो में आगे आएगा, उसका एक अलग टॉपिक है कि विदाउट इन्फ्लेमेशन कब बॉडी को fever आता है, वो that is entirely different thing. पर यहाँ पे आप समझो कि मोस्ट ऑफ the जो fever आएंगे वो होंगे कोई ना कोई लोकेशन बॉडी के अंदर है जहाँ पे इन्फ्लेमेशन की प्रोसेस कंडक्ट हो रही है, जहाँ पे रणभूमि बनी है, जहाँ पे महाभारत और वो कुरुक्षेत्र का युद्ध चल रहा है। तो वो युद्ध कहाँ चल रहा है? The second thing and the task of a doctor is to hunt that site. सीधी सी बात है। जैसे कि एक, कुछ एग्जांपल्स देता हूँ तो आपको अच्छा से, किसी को मान लीजिए, अ, अ, sorry, common cough and cold है, कॉमन कफ एंड कोल्ड के दौरान उनको fever आ रहा है, तो हमको ये पता है कि भाई इसको नो, नोज या थ्रॉट इन्फेक्शन हुआ है और उस इन्फेक्शन के कारण वहाँ पे शरीर लड़ रहा है, इसलिए इसको fever आया है। कई लोगों को सोर थ्रॉट, गला लग जाता है, टॉन्सिलाइटिस हो जाता है, बहुत तेज बुखार आता है। फाइटोलक्का में लिखी है ये बात कि that fever is associated with the body pain, ठीक है ना। तो वहां पे साइट ऑफ इन्फेक्शन क्या थी भाई? गला था साइट ऑफ इन्फेक्शन। कई लोगों को सेप्टिसेमिया हो जाता है, ब्लड पॉइजनिंग हो जाती है, ऐसी बीमारियां होती हैं, कुछ वायरल इन्फेक्शन होते हैं जैसे डेंगू इन्फेक्शन। और कौन-कौन से एग्जाम्पल हैं ब्लड के अंदर इन्फेक्शन के? टाइफॉइड, सल्मोनेला टाइफॉइड से इन्फेक्शन होता है, हालांकि वो ब्लड में नहीं होता है, वो एब्डोमिनल इन्फेक्शन है, वो पेयर्स पैचेस के अंदर इन्फेक्शन होता है, तब बंदे को कंटिन्यूस टाइप का fever आता है।
मेनिंजाइटिस, जब भी ब्रेन की मेनिंजेस में छोटे बच्चों को इन्फेक्शन होता है और जब इन्फेक्शन ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके वहाँ तक पहुँचता है तो उसके हमको अलग से लक्षण दिखते हैं। There will be the rigidity of neck, that is the most important sign of meningitis. तो यहाँ पे हम तुरंत समझते हैं कि what is the site of infection, the site of infection is the brain, ठीक है। ओटाइटिस, इन्फेक्टिव ओटाइटिस, जब कान के अंदर बच्चे को इन्फेक्शन होता है, ईयर पेन हो रहा है, तो वो क्या बता रहा है, ईयर पेन बता रहा है, उसके साथ वो हल्का फुल्का लो ग्रेड fever बता रहा है। तो हम यहाँ क्या समझेंगे कि भाई साइट ऑफ इन्फेक्शन यहाँ पे क्या है भाई, कान है। रूमेटिक fever, पूरे जॉइंट पेन के साथ fever आता है, या फिर चिकनगुनिया बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि जितने भी जॉइंट है उनके अंदर भयंकर पेन इन्फ्लेमेशन होता है, उसके साथ fever आता है। तो यहाँ पे साइट ऑफ इन्फेक्शन क्या है, तो आप समझ रहे हैं मेरी बात कि अगर हम बात कर रहे हैं कि इन्फेक्शन हुआ है तो ये पहला चीज़ समझने का है कि इन्फेक्शन हुआ है तभी fever आ रहा है, और दूसरी चीज़ इन्फेक्शन कहाँ हुआ है, this should be our second priority, ठीक है ना, कि उसको इन्फेक्शन एग्जैक्टली हुआ कहाँ है। द तीसरी thing, the three third thing which should be kept in the mind कि वो पेशेंट जब आ रहा है तो what is his general condition, वो किसकी जनरल कंडीशन क्या है, कैसा है। जनरल कंडीशन से सीधा मतलब है खुद चल के आया, अपने आप चल के आया, एक कंधे पे आया, मतलब एक आदमी सहारा लेके आ रहा है कि दो कंधे पे आ रहा है, मतलब दो बंदे सहारा देकर ला रहे हैं, वो चल भी नहीं पा रहा है, या चार कंधों पे आ रहा है। चार कंधों पे आपके पास नहीं आएगा, चार कंधे पे जब वो होगा तो आएगा उसका एक अटेंडेंट कि डॉक्टर साहब मेरे घर में मेरे पिताजी की बहुत तबीयत ख़राब है, उनको बुखार आ रहा है, वो चल के यहाँ नहीं आ सकते, he is bed bound, please आप घर चलिए। तो ये मतलब है चार कंधे, एक कंधे, दो कंधे का, कि what is the general condition of that patient, वो कैसा है, is he conscious, वो कॉन्शियस है कि सबकॉन्शियस है कि अनकॉन्शियस है, उसकी सेंसोरियम कैसी है, उसकी मेंटल अलर्टनेस कितनी है, whether he is able to tell the things are not, इनका क्या इंपॉर्टेंस है ये भी मैं आपको बताऊंगा आगे, ठीक है ना। तो जनरल कंडीशन पेशेंट की क्या है, अब वो आगे ना बता के मैं आपको यही बताता हूं कि बेसिकली जनरल कंडीशन डिटोरिएट सबसे ज्यादा होती है सेप्टिक fever में, आप समझिए मेरी बात। और सेप्टिक fever का सबसे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्पल है that is the typhoid. Typhoid एक ऐसा fever है जो सबसे ज्यादा सेप्टिक कंडीशन पैदा करता है बॉडी के अंदर, और उस सेप्टिक कंडीशन के अंदर पेशेंट की जनरल कंडीशन सबसे ज्यादा खराब होती है। तो अगर किसी पेशेंट की जनरल कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है, ठीक है ना, वो आपसे बात भी नहीं कर रहा है, वो हाफ स्लम्बर में है, वो आधा सोया है आधा जागा है। बैप्टीशिया में ये बात लिखी है, बैप्टीशिया आप पढ़ोगे, Baptisia is one of the most important medicine for typhoid fever. तो बैप्टीशिया से पूछेंगे दादा क्या हो गया हिला के, दादा जवाब नहीं देगा। फिर दादा क्या हो गया हिला के, फिर जवाब नहीं देगा। फिर एक छोटा सा एक थप्पड़ मारेंगे तब जाके दादा बोलेगा हाँ ये हो रहा है। तो क्या सेंसोरियम, बिल्कुल सेंसोरियम उसकी सटलर हो गई है, उसको सेंस नहीं आ रही चीज़ों का, वो अगल बगल क्या चल रहा है इसको समझ नहीं पा रहा, वो ये नहीं समझ पा रहा है डॉक्टर आया है।
वो ये नहीं समझ पा रहा डॉक्टर साला कुछ पूछ रहा है, मेरे को जवाब देना चाहिए। तो ये जो जनरल कंडीशन वाला पॉइंट मैंने उठाया है, ये इसलिए उठाया, इसलिए एक कंसिडरेशन में रखा कि अगर जनरल कंडीशन खराब है पेशेंट की इस तरह से, तो आपके दिमाग में टाइफाइड नहीं पैदा होना चाहिए, आपके दिमाग में पैदा होना चाहिए कि ये कहीं ना कहीं सेप्टिक fever के फॉर्म में है। और इस सेप्टिक fever को, ये जो जितने टाइफाइड कंडीशन बोला गया है होम्योपैथिकली, इसको क्या बोला गया है, होम्योपैथी, इसको होम्योपैथी में कैंट और हैनीमैन और सबने इसको बोला है low form of fever. A fever, a form of fever in which the sensorium and vitality of the whole body बिल्कुल लोअर हो जाती है, तो इसको लो फॉर्म ऑफ fever बोला गया है। लो फॉर्म ऑफ fever में सबसे टॉप पे आता है टाइफाइड। टाइफाइड के बाद ऐसे कई और सेप्टिक fever होते हैं, ब्लड पॉइजनिंग्स होती हैं जो उसमें आते हैं, ठीक है ना। तो 50 प्रकार का सेप्टिसेमिया होता है, ठीक है। और सेप्टिसेमिया का एक और एग्जाम्पल, अगर आप बोलोगे कि टाइफाइड के अलावा भी मेरे को एक एग्जाम्पल दो, वो ये है कि किसी का अपेंडिक्स रप्चर हो जाता है। अगर अपेंडिसाइटिस था, अपेंडिक्स रप्चर हुआ तो उसको क्या होगा, पेरिटोनाइटिस हो जाएगा, क्योंकि अपेंडिक्स पेरिटोनियम में होता है, एब्डोमेन में पेरिटोनियम है। तो उसके रप्चर होने के कारण जो पेरिटोनियल इन्फ्लेमेशन होगा वो कंडीशन भी सेप्टिसेमिया की होगी, and that is the another form जिसके अंदर वो लो फॉर्म ऑफ fever आएगा उसको। कि fever लो ग्रेड की बात नहीं कर रहा हूं, जनरल बॉडी की कंडीशन जो है ना वो बिल्कुल वाइटलिटी डाउन हो जाएगी, and that is known as the septic fever और टाइफाइड fever और लो फॉर्म ऑफ fever और लो वाइटलिटी कंडीशन। ये चारों टर्म होम्योपैथी में बताई गई हैं, ठीक है ना। अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि जज the severity of case. अब मैं थोड़ा सा इसको मैं एक बार आपको रिपीट कर देता हूं कि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन ना रहे कि पहला जो पॉइंट बताया था कि हमको ये समझना है fever क्या होगा, fever क्या होता है, क्यों होता है। दूसरा कॉज ऑफ fever, मतलब हमको साइट लोकेट करनी है कि इसको fever आ क्यों रहा है, इसको बॉडी के किस पार्ट के अंदर इन्फ्लेमेशन है, वो ऐसी कौन सी जगह भसड़ मची है शरीर में जहां पे जिसकी वजह से इसको इतना बुखार आ रहा है। The third point, what is the general condition. General condition से हमको अंदाजा लग जाएगा कि fever की सीवियरिटी एग्जैक्टली है कितनी, कि जनरल कंडीशन उसकी जितनी अच्छी होगी कि भाई वो खुद चल के आ रहा है तो हम समझ जाएंगे, और अगर उसकी वाइटलिटी एकदम बिल्कुल डिप मारी हुई है तो आप ये समझ लेना कि कोई ना कोई सेप्टिक फोकाई है उसकी बॉडी में, और उस सेप्टिक फोकाई के रिस्पॉन्स में जो बॉडी कर रही है उसकी वजह से इसकी हालत ऐसी है। तो ये तीन पॉइंट हुए। जो चौथा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जज the severity of the fever. आप fever की सीवियरिटी को कैसे जज करोगे? अब इसका मतलब क्या है? पहली बात भाई, fever मैंने कंडीशन, जनरल कंडीशन की अलग अपने को अपन जज करी थी। कैसे करी थी कि वो खुद चल के आया, एक कंधे पे, दो कंधे पे, तीन कंधे पे, चार कंधे पे, वो उसकी जनरल कंडीशन की बात कर रहे थे। अब सिर्फ fever की अगर बात करें तो उसका भी हमको जज करना पड़ेगा कि what is the सीवियरिटी ऑफ fever वो कैसे पता चलता है? सीवियरिटी ऑफ fever, fever की अगर मैं बात कर रहा हूँ मतलब मैं टेम्परेचर की बात कर रहा हूँ, तो जब मैं टेम्परेचर की बात कर रहा हूँ तो मैं fever की सीवियरिटी सिर्फ टेम्परेचर से ही जज कर पाऊंगा कि what is the temperature of that person, कि वो उसको टेम्परेचर कितना है, और वो टेम्परेचर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है ये डिसाइड करने में कि what could be the infective foci, what is the character of the fever, ये किस टाइप का fever है, ठीक है ना। तो उसके लिए हम थोड़ा सा दूसरी स्क्रीन पे एक मिनट के लिए चलेंगे। ये यहाँ पे देखिए टाइप ऑफ fever का मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि what could be the type of fever. तो एक होता है लो ग्रेड fever, ये तब होता है जब बॉडी का टेम्परेचर जो है वो अप टू 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक जाए। आप सब जानते हैं 98.6 जो होता है that is the optimal temperature for a non, non pyretic person, जिसको fever नहीं है, पायरेक्सिया नहीं है, तो वो 98.6 एक स्वस्थ आदमी का टेम्परेचर होता है। तो 98.6 से 100.4, 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट तक मॉडरेट या लो ग्रेड fever कहते हैं हम इसको। मॉडरेट fever मतलब if the temperature rises above 102 से लेके 104 डिग्री फ़ारेनहाइट के बीच में, ये भी बहुत जनरली चला जाता है ये टेम्परेचर। हाई ग्रेड fever मतलब अबव 104 डिग्री फ़ारेनहाइट और अबव, एंड हाइपर पायरेक्सिया का मतलब होता है 106 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगर आप गौर से, ठीक है ना, तो आप ये समझ गए ना ये चार चीज। लो ग्रेड का मतलब hundred and four, one hundred point four degree Fahrenheit तक टेम्परेचर जाएगा तो ये मॉडरेट लो ग्रेड है। मॉडरेट मतलब 102 से रफली 104 के बीच में सर्ज करता है, 104 के ऊपर जाता है तो ये हाई ग्रेड fever है, और 106 के ऊपर जाता है तो this is what is known as the hyperpyrexia. अब यहाँ पे हम जो बात कर रहे हैं वो किस पॉइंट की कर रहे हैं, जज the severity of the fever. तो ये टेम्परेचर से सीवियरिटी पता, पता चलेगी। और आप गौर से अगर रिपर्टरी खोल के देखेंगे और वहाँ पे रिपर्टरी के अंदर आप 106 डिग्री फ़ारेनहाइट के ऊपर का fever का टेम्परेचर सर्च करेंगे तो आपको ज़्यादातर मेडिसिन जो उसके अंदर मिलेंगी ना वो सारी इन्फेक्शन से संबंधित मेडिसिन मिलेंगी। ये आप देख लीजिएगा खोल के। कहने का मतलब लो ग्रेड fever आ रहा है मतलब कोई हल्का फुल्का कॉज है बॉडी में जिसके कारण ये बुखार पैदा हो रहा है। और जब वो लो ग्रेड से प्रोसीड करेगा मॉडरेट ग्रेड में, लो ग्रेड से मॉडरेट, मॉडरेट से हाई ग्रेड, हाई ग्रेड से हाइपर पायरेक्सिया, तो मतलब कहीं ना कहीं कॉज, कॉज का वर्नेबिलिटी मतलब कॉज को लेके चिंता बढ़नी चाहिए हमारी। अगर किसी बंदे को 106 डिग्री फ़ारेनहाइट fever आ रहा है तो ये हमारे दिमाग में खटाक से पैदा होना चाहिए कि जो कुछ चल रहा है वो जनरल कंडीशन में ब्लड के अंदर चल रहा है, क्योंकि जो लड़ाई चल रही है, जो रिएक्शन चल रहा है वो पूरा ब्लड के अंदर चल रहा है, ठीक है ना। और ये कहीं ना कहीं सेप्टिक fever होता है, सेप्टिक fever ही सबसे ज़्यादा टेम्परेचर पैदा करता है, ठीक है।
अब एक और चीज, यहाँ पे मैंने जज की बात करी कि जज the severity of fever. अब दो यहाँ पे चीजें जज करने की है कि fever की क्या सीवियरिटी है और, और इन्फेक्शन की क्या सीवियरिटी है। अब समझो दोनों बातें एकदम अलग हैं। एक जगह मैं बात कर रहा हूँ कि fever की सीवियरिटी कैसे पता चलेगी, वो पता चलेगी टेम्परेचर से। और दूसरा इन्फेक्शन की सीवियरिटी हमको कैसे पता चलेगी कि जो भी इन्फेक्शन हुआ वो कितना खतरनाक है। तो दोस्तों इन्फेक्शन की सीवियरिटी हमेशा चिल से पता चलती है, आप ये याद रखिएगा। ठंड, ठंड जो होती है ना, जो ठंड लगती है पेशेंट को, तो उससे इन्फेक्शन की सीवियरिटी का हमको अंदाजा होता है। और जनरली आप देखिएगा कि जितनी ज़्यादा ठंड होगी टेम्परेचर भी उतना ज़्यादा होगा। जब टेम्परेचर कम होगा तो ठंड बोलेगा पेशेंट की हल्की फुल्की लग रही है, हाँ ऐसा नहीं लग रहा, ऐसा नहीं कह सकते मुझे ठंड लग रही है। पर जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा तो पेशेंट को वो पाँच छः कंबल वाली ठंड लगती है, रजाई वाली ठंड लगती है, वो चाहता है कि उसको कवर करके रखो। तो यहाँ से हमको वी कैन जज the severity of fever दो चीज़ों से कि टेम्परेचर क्या है और ठंड कितनी लग रही है। इससे हमको पता चलेगा कि बुखार के अंदर दम कितनी है, ठीक है ना। और दोस्तों मैं अभी बता दूं, ये जो वीडियो है सिर्फ अप्रोच के बारे में है, इसके अंदर कोई मेडिसिन नहीं बताई जाएगी, क्योंकि fever अपने आप में बहुत लंबा टॉपिक है। fever को कवर करने को कम से कम दस वीडियो लगेंगे, क्योंकि अलग अलग fever को मेरे को कवर करना पड़ेगा। ये सिर्फ एक जनरल प्रोफार्मा बता रहा हूं मैं आपको कि आपके यहाँ पेशेंट आएगा, आप उसको कैसे डील करोगे। और इस प्रोफार्मा को अगर आपने इस वीडियो को ढंग से नहीं देखा तो वो वीडियो जो बनने वाले हैं अलग अलग वीडियो अलग अलग fever पे, वो आपको नहीं आएंगे समझ में। ये बात आप दिमाग में बिठा लीजिए। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बार बार रिवाइंड कर करके देखिए आप, है ना। अब जो पांचवा पॉइंट है जज the severity of fever के बाद, वो है clear the confusion of relationship between the chill and malaria. भेजे से बिल्कुल निकाल देना बाहर। लोगों को क्या एक मानसिकता बन गई है पूरे विश्व में कि whenever there is the patient of fever and he is having the chill, तो बंदे के दिमाग में पहला वो बिल्कुल एसीपी प्रद्युमन टाइप का कीड़ा होता है कि दया कुछ तो गड़बड़ वाला कि भाई इसको मलेरिया होगा। भाई साहब मलेरिया का चिल से कोई भी लेना देना नहीं है, ये बिल्कुल दिमाग में निकाल लो। इनफैक्ट मलेरिया आता है इंटरमिटेंट fever में, उसकी परिभाषा में भी कहीं नहीं लिखा है कि चिल की बात कर रहे हैं। What is intermittent fever? A fever in which during the whole cycle of 24 hour many time the patient touches the state of apyrexia. मतलब ऐसा बुखार जिसके अंदर 24 घंटे के साइकिल में कई मर्तबा पेशेंट को बुखार बिल्कुल जीरो हो जाता है, उसका टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है, और इसलिए इसको इंटरमिटेंट बोला गया। इंटरमिटेंट फ्लो ऑफ मेंसेस क्या बताया है भैया, रुक रुक के मेंसेस आ रही है ना, कि थोड़ा सा ब्लीडिंग एक दिन हुई, फिर एक दिन के लिए गायब हो गई, फिर ब्लीडिंग चालू हुई। तो इंटरमिटेंट का मतलब क्या होता है? Any phenomena with a break, कोई भी फिनोमिना एक ब्रेक के साथ कहते हैं हम इंटरमिटेंट। तो वैसे इंटरमिटेंट fever मतलब ऐसा fever की fever था वो बिल्कुल नीचे आ गया, बिल्कुल आदमी नॉर्मल हो गया, कुछ घंटे fever ही नहीं था, फिर fever आया। तो this is the परिभाषा of intermittent fever and malaria is most important example of intermittent fever, हम सबको पता है। पर मलेरिया को लेके चिल से रिलेशनशिप और उसका ठंड से मिला हुआ जो उसको ठंड से उसको इंटरप्रिटेट करना, ये जो कचड़ा कूड़ा डॉक्टरों के दिमाग में कब और कहाँ से आया मुझे नहीं पता। पर बस मैं एक बात जानता हूँ और आपको क्लियर कर रहा हूँ, there is no relationship of the malaria with the with the chill. Chill से कोई लेना देना नहीं है मलेरिया का, ठीक है ना। मलेरिया का लेना देना है कि ऐसा बुखार जब आएगा जो थोड़े देर के लिए अपायरेक्सिक स्टेट में पेशेंट पहुंच जाता है, उसको कहते हैं इंटरमिटेंट fever. लोगों ने जबरदस्ती का बना रखा है कि भाई हद हर कुछ है, है ना। तो ये ये क्लियर कर रहा हूँ कि लोगों को ठंड का पेशेंट देख के क्या दिमाग में आता है, मलेरिया होगा। पी एस फॉर एम पी करा लो, चौदह साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, कम से कम पाँच हज़ार रिपोर्ट आई है पी एस फॉर एम पी की, और ढंग से याद नहीं आ रहा कितनी पॉजिटिव थी। सोचो पाँच हज़ार में मैं याद नहीं कर पा रहा कि शायद ही मैंने कभी P S for M P positive देखा है। आप में से जो प्रैक्टिस कर रहे होंगे आपने भी यही देखा होगा, ठीक है ना। तो clear the confusion of the relationship of malaria with the chill. अब अब आप बोलोगे यार ठीक है, अच्छा नहीं मानते, बोले मलेरिया को चिल से हम नहीं रिलेट कर रहे, तो फिर हम चिल को काय से रिलेट करेंगे? अरे दादा बता चु बता तो चुका हूँ पहले पॉइंट में कि सीवियरिटी ऑफ fever को जज करने के लिए चिल का स्टेटस देखना पड़ेगा, और चिल जितनी ज़्यादा ठंड दे के बुखार आएगा वो बुखार उतना ज़्यादा तेज होगा। वो जितना ज़्यादा तेज होगा तो हमको इन्वेस्टिगेशन पे पता चलेगा कि बुखार के पीछे का अंडरलाइंग कॉज उतना खतर खतरनाक था। मतलब कहने का है कि जो ठंड है वो ठंड बताती है कि आपके अंदर इन्फेक्शन का लेवल क्या है। आपके अंदर जितना तगड़ा इन्फेक्शन होगा ना, आपको उतनी उतनी छप्पर तोड़ ठंड लगेगी। जितनी ज़्यादा आपको ठंड लगेगी उतना ज़्यादा fever आएगा, उतना हाई ग्रेड fever आएगा। और जितना हाई ग्रेड fever रहेगा और ठंड रहेगी उसके अनुरूप आपको अपना डायग्नोसिस एज ए डॉक्टर बनाने में मदद मिलेगी। अब मेरे को जब ऐसा ठंड वाला केस आएगा ना तो मेरे भेजे में मलेरिया पैदा नहीं होगा, मेरे भेजे में सबसे पहला पैदा होगा कि यार ये टाइफाइड का केस हो सकता है, इसको सैल्मोनेला टाइफोई का इन्फेक्शन हुआ है and that is why he is having such. अब उसके साथ ये अकेली ठंड और fever नहीं देखेंगे भैया, उसकी कंडीशन कैसी है, वो लो फॉर्म ऑफ fever में चला जाएगा, वो थोड़ा सा एक हाफ स्लम्बर में पड़ा रहेगा, वो ज़्यादा बात नहीं करेगा, वो मेरा जवाब देने में टाइम लगेगा, उसके साथ गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिम्टम्स भी दिखेंगे, और ये सब मिलके मैं अपना कहीं ना कहीं डायग्नोसिस बनाऊंगा कि हाँ यार कि ये भाई टाइफॉइड हो सकता है। तो जो प्राइमा फेसिया जो एक fever का बनता है वो स्टेटस ऑफ चिल और टेम्परेचर को देख के बनता है, इसलिए chill is the sign of infection rather than the sign of malaria, ठीक है ना। तो अब ये हो गया।
अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि जो टू कैटेगरी ऑफ fever में मैंने जो समझी है अपनी लाइफ में, ये कहीं किताब में नहीं मिलेंगी, ये fever को देख देख के देख देख के हमारे दिमाग में पैदा हुई कि what is the two type of basic two type of fever. जो बेसिक मैंने fever का क्लासिफिकेशन करा है that is मैंने करा है specific and non specific type of fever. Specific का बात करते हैं, सबसे ज़्यादा आसान है समझना, फिर नॉन स्पेसिफिक। स्पेसिफिक मतलब ऐसा fever जिसके अंदर मेरे को तुरंत केस आते से ही प्राइमा फेसिया मेरा बन जाता है कि यार इसको यहाँ इन्फेक्शन है, तो मैं उसको स्पेसिफिक बोलता हूँ। जैसे सर्दी खांसी के टाइम पे कंजंक्टिवाइटिस में fever आता है, कोई इन्फेक्शन है जैसे मान लीजिए चिकन पॉक्स है ना, चिकन पॉक्स हो गया, मीजल्स में fever आता है, तो मेरे को पता है कि भाई इसके पीछे अंडरलाइंग कॉज, तो ये स्पेसिफिक कॉज के कारण fever आता है, तो मैंने उसको स्पेसिफिक टाइप ऑफ fever रखा है। मैं पहले प्राइमा फेसिया में पहचान गया कि इसको तो यार इसको मलेरिया है, ठीक है, उसके सिम्टम्स मुंह में बिटर टेस्ट इन माउथ वगैरह वगैरह से मैंने समझा उसको chill, hot stage, sweat stage, तो मैंने डिक्लेयर कर दिया मलेरिया है, P S for M P positive निकला। मैंने डिक्लेयर करा कि यार हो सकता है इसको टाइफाइड हो, टाइफाइड पॉजिटिव निकला, मेनिंजाइटिस निकला, है ना, रूमेटिक fever में साफ दिख रहा है कि जॉइंट पेन हो रहा है, fever आ रहा है, बहुत सारे ऐसे फीवर्स होते हैं जिसके अंदर क्लियर कट हमको पता चल जाता है कि यार ये जो है स्पेसिफिकली इस कारण से इसको हो सकता है, और वो कारण को वेरीफाई करने को मैं भी कुछ आपको टेस्ट कराने पड़ेंगे। तो this is known as the specific type of fever. अब non specific type of fever, जैसे छोटा बच्चा आया, वेदर चेंज का टाइम चल रहा है, गर्मी आने वाली है, ठंड जा रही है, गर्मी आ रही है, अब एक छोटा बच्चा लाया, कई लोग ला रहे हैं अभी इस सीज़न में। अब हम पूछते हैं कुछ हो रहा है इसको, क्या हो रहा है? बोले सर हल्का फुल्का बुखार है, ठीक है, और क्या हो रहा है? ये अनमना है, मतलब ये इसको कुछ मज़ा टाइप का नहीं आ रहा है, ये आराम ही आराम कर रहा है, खेलना कूदना बंद कर दिया, भूख कम लग रही है, फलाना ढिमका टीम टाम ताम जाम सब चल रहा है। कहीं कोई इन्फेक्शन है क्या? नहीं साहब कुछ नहीं है, सर्दी नहीं है, खांसी नहीं है, जुकाम नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ बुखार है। तो ये हो गया non specific type of fever. There will be the cases of the fever जहां पे आप कितना ही सर पीट लो, कितना इंट्रोगेशन कर लो, तो वो जो कॉज होता है उसका बंदा कॉज नहीं बता पाता, वो कॉज स्पेसिफाई नहीं कर पाता, आप खुद भी नहीं ढूंढ पाओगे। तो इसको मैं बोलता हूँ non specific type of fever. और इसके पीछे जो कारण होता है वो जनरली वेदर और क्लाइमेट चेंज ही होता है कि जब मौसम बदलेगा, क्लाइमेट चेंज होगा, तभी आपको एक non specific type of fever आएगा, और उसका कारण मौसम और तापमान में बदलाव। एक और एग्जाम्पल बहुत बढ़िया, जो लू लपट लगती है लोगों को, क्यों होता है? लू लगने का मतलब क्या है? लू लगने का मतलब है कि जो टेम्परेचर, जो हवा, गर्म हवाएं हैं, उसके कारण हाइपोथैलेमस में जो टेम्परेचर कंट्रोलिंग रेगुलेशन मैकेनिज्म है वो ख़राब हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कोई स्पेसिफिक कुछ नहीं है, यहाँ पे ये नॉन स्पेसिफिक में ही मैं रखूँगा इसको, तो ये भी वेदर ओरिएंटेड है, ठीक है ना। अब चाहिए थोड़ा सा दूसरी स्लाइड पे चलते हैं, बस वीडियो को अपन अंत पे तक पहुंच रहे हैं। यहाँ पे मैं कुछ बातें बता दूं आपको। मैंने आपको ये टाइप ऑफ fever बता दिया, low grade, moderate, high grade, hyperpyrexia, ठीक है ना।
उसके बाद मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि fever आता कैसे है। लोगों को ये नहीं समझ में आता कि fever क्यों आ रहा है, एकदम तपने क्यों लगती है, बॉडी भट्टी जैसी क्यों जल, क्योंकि अंदर तो एंटीजन एंटीबॉडी का रिस्पॉन्स चल रहा है, ठीक है ना। तो ये देखो, ये एक्सोजीनस पायरोजिन, जब भी कोई बैक्टीरिया या वायरस से हम इन्फेक्ट होते हैं तो एक्सोजीनस मतलब बाहर से आया, पायरोजिन, पायरोजिन मतलब बैक्टीरिया, टॉक्सिन और वायरस की बात कर रहे हैं। ये जैसे ही हमारी बॉडी में एंटर हुआ, इसने एंटर हुआ, activate the defence mechanism of the body, उसने बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म को ट्रिगर कर दिया, जिसके अंदर B cell, T cell, antibody बनना, टाम झाम टीम टाम सब हो गया। जब ये हुआ तो उसके बाद इम्यून सिस्टम का एक्टिवेशन हो गया। इम्यून सिस्टम जब एक्टिवेट हुआ तो एंडोजीनस पायरोजेंस निकले, substance produced inside the body. मतलब कहने का मतलब कि वो बाहर से आया, उसके बाहर से आते साथ ही मेरा इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हुआ, मेरा इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हुआ। फिर जब वो मेरे बॉडी के अंदर आ गया तो कुछ सब्सटेंस बॉडी के अंदर बनते हैं जिनको बोलते हैं एंडोजीनस पायरोजिन। वो जो एंडोजीनस पायरोजिन होते हैं वो हाइपोथैलेमस को छेड़ते हैं, और हाइपोथैलेमस में मैंने क्या बताया, टेम्परेचर को कंट्रोल करने का रेगुलेटिंग मैकेनिज्म हाइपोथैलेमस करता है। और वो जब गड़बड़ होता है, क्यों गड़बड़ होता है, एंडोजीनस पायरोजिन के कारण। वो जब ब्लड के अंदर सिक्रीट होते हैं, वो कुछ तो बॉडी से सिक्रीट होते हैं, कुछ उस, उस मतलब एक्सोजिन मतलब बैक्टीरिया और वायरस से सिक्रीट होते हैं। और ये जो जब बॉडी में आते हैं उसके रिस्पॉन्स में हाइपोथैलेमस, जब उसको हाइपोथैलेमस पे एक्ट करते हैं तो fever आता है, ठीक है ना। अब अपन यहाँ पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं डेफिनेशन की, उसके बाद अंत में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना। इंटरमिटेंट fever मैंने बताया, typically defined as the condition in which the body temperature remains 37 degree during the day but rise during the night. मतलब यहाँ पे दिन रात में ये जरूर बोल रहा है कि भाई दिन में कम रहता रात में बढ़ जाता है, मे बी वाइस वर्सा हो, पर इसके कहने का मतलब है कि 24 घंटे के साइकिल में एक फेज जरूर आएगा जिसमें बंदे को कोई भी fever नहीं होगा। तो that type of fever is known as the intermittent fever, ठीक है। सडन हाई fever कई बार कई लोगों को आ जाता है, बच्चा एक घंटे पहले खेल रहा था, दूसरे घंटे पहले दूसरे घंटे में ही वो अधमरा हो गया। तो name suggest sudden high fever is recognised with the sudden increase in the body temperature. It can cause tiredness, fatigue, body ache, headache वगैरह वगैरह। For instance dengue fever is the most recognised form of sudden high fever. मतलब ऐसा कोई एक्यूट इन्फेक्शन, एक्यूट इन्फेक्शन जैसे डेंगू हो गया तो उसके अंदर एकदम से टेम्परेचर बढ़ता है। कंटिन्यूअस टाइप ऑफ fever, जैसा नाम से प्रतीत हो रहा है कि fever जो होगा भले से एक लो ग्रेड fever रहे पर रहेगा कंटिन्यूएशन में, मतलब ड्यूरिंग द कोर्स वो बंदा अपायरेक्सिया टच नहीं कर सकता।
अपायरेक्सिया छू ही नहीं पाएगा वो। तो ये continuous continuous type of fever का सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल है acute infection, pneumonia, urinary tract infection, typhoid, bacterial infection generally, क्योंकि बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होगा ना बॉडी में तो बैक्टीरिया आपको छोड़ेगा नहीं और इम्यून सिस्टम उसको नहीं छोड़ेगा, इसके लिए fever डाउन आएगा ही नहीं, ठीक है। Remittent, remittent is fairly similar to the continuous fever, पर यहाँ पर रिमिनेंट के अंदर टेम्परेचर का एक डिग्री प्लस माइनस हो सकता है, पर कंटिन्यूअस में टेम्परेचर तो हिलेगा भी नहीं अपनी जगह से। 102, 103 है तो 103 पे स्ट्रेट लाइन आएगी, पर रिमिटेंट कंटिन्यूअस का ही टाइप है, पर उसमें टेम्परेचर थोड़ा, और वैसे भी अपने को बीइंग होम्योपैथ इनसे ज़्यादा लेना देना नहीं है, अपने यहाँ तो फंडे ही अलग चलते हैं जो आगे के वीडियो में समझोगे आप। एक रूमेटिक fever बता चुका हूँ, है ना, कि रूमेटिक fever का मतलब क्या होता है। रूमेटिक fever का मतलब होता है कि भाई गठिया, मतलब जॉइंट के इन्फ्लामेशन के साथ एसोसिएटेड fever आ रहा है, तो that is what is known as the rheumatic fever. और दोस्तों अब अपन आ गए हैं इस वीडियो के एंड में, जिसके अंदर मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूं कि हमारी अप्रोच एज ए डॉक्टर क्या होनी चाहिए। देखो अलग-अलग fever को सेपरेटली वीडियो बना के समझना पड़ेगा भाई, बहुत सारे fever होते हैं homoeopathy में, तो बहुत ज़्यादा कैटेगरी है fever की, वो सब अपने को समझना है। पर ये जब तक आप नहीं समझोगे तो आप खुद, खुद भी तो ढूंढोगे ना। मैं आपको चलो दस fever बता दूंगा, ग्यारहवां आ गया क्या कर लोगे? तो कर ये सकते हो कि अगर ये वीडियो आपने अच्छे से देखा है तो आपको एक अप्रोच पता होगी कि मेरे को किस तरह की अप्रोच रखनी है, मेरे को कैसे इंटरप्रिटेट करना है। और लास्टली दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूँ, वो ये है कि what could be the complication of fever. ये को, इसके बारे में कभी कोई बात नहीं करता। कॉम्प्ली ठीक है ना। अब देखिए कॉम्प्लिकेशन ऑफ fever क्या हो सकते हैं, है ना। मेरे को डेविडसन की एक लाइन याद आ रही है, अब मैं देखिए ये यहाँ पे मेरे को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, मैं थोड़ा सा देखना पड़ेगा मुझे। मुझे डेविडसन की लाइन याद आ रही है कि जो fever के कॉम्प्लिकेशंस जो होते हैं वो बेसिकली दो बड़े कॉम्प्लिकेशन हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखते हैं। The first one is the nephritis and the second one is the meningitis. ये समझो बहुत गौर से कि एक कोई भी fever, मैंने कोई भी सड़ा सा fever कॉम्प्लिकेट हो सकता है। आप ये मत सोचना कि लो ग्रेड fever है तो वो नहीं होगा, या फिर सिर्फ हाइपर पायरेक्सिया या हाई ग्रेड fever ही कॉम्प्लिकेट होगा। हम जब एलाइड सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो हमको हर एक कंडीशन की कॉम्प्लिकेशन बताते हैं। जैसे कि आपने इंट्रायूटेराइन डिवाइस कि वो जो कॉन्ट्रासेप्शन के लिए उसके कॉम्प्लिकेशन बताते हैं ना कि इंट्रायूटेराइन डिवाइस से क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। कई चीज़ों के कॉम्प्लिकेशन हमको हमारी मेडिसिन के फील्ड में पढ़ाए जाते हैं। मैं fever के कॉम्प्लिकेशन की बात कर रहा हूँ।
कि ये जो कॉम्प्लिकेशन मिलेंगे ये fever के पाँच परसेंट भी केसेस में नहीं होंगे, पर अगर ये हो गए तो उस बंदे का मरना निश्चित है। बस आप ये समझ लो। दो क्या है कॉमन कॉम्प्लिकेशन, ये डेविडसन में लिखा है, जो डे-, डेविडसन प्रैक्टिस ऑफ मेडिसिन की जो बुक की बुक है उसमें पहला नेफ्राइटिस एंड दूसरा मेनिंजाइटिस। ठीक है, नेफ्राइटिस क्यों होता है fever में? मैं क्या बात कर रहा हूँ, एंटीजन आया बॉडी के अंदर। देखो बहुत वाइड स्प्रेड अलाइड की स्टडी जब तक नहीं रखोगे अच्छे डॉक्टर नहीं बन पाओगे। हाइपर सेंसिटिविटी शायद आप में से किसी को भी याद नहीं होगी, गिनती के होंगे। हाइपर सेंसिटिविटी पैथोलॉजी का टॉपिक था। वो चार प्रकार की हाइपर सेंसिटिविटी थी। जो टाइप वन हाइपर सेंसिटिविटी थी उसके अंदर एनाफाइलेक्टिक रिएक्शन होता है, एलर्जी, जो ततैया के डंक मारने पे जो होता है, जो आर्टिकेरिया, नेटल रैश, पित्ती उछलना, ये first type of hyper sensitivity है। जो सेकंड टाइप की हाइपर सेंसिटिविटी होती है that is the cell mediated hyper sensitivity, जिसके थ्रू बॉडी फेगोसाइटोसिस करती है। और जो तीसरी टाइप की हाइपर सेंसिटिविटी थी वो थी इम्यून कॉम्प्लेक्स बनता था। याद आ रहा है कुछ? और नहीं आ रहा है तो पैथोलॉजी में हाइपर सेंसिटिविटी खोल के पढ़ लेना। और जो चौथी थी वो थी delayed type of hyper sensitivity, जिसका एग्जाम्पल टीबी हुआ करता था। इन चार में से अपने काम किए third type of hyper sensitivity, वो क्या कहती है? वो इम्यून कॉम्प्लेक्स के बारे में बताती है। What is immune complex? Immune complex का मतलब होता है एंटीजन एंटीबॉडी का कॉम्प्लेक्स बनना। मतलब जब मेरे को एक तगड़े एंटीजन ने अटैक करा और मेरी एंटीबॉडीज इतनी ज़्यादा तगड़ी नहीं थी कि उसको ख़त्म कर दें, ठीक है ना, या तो एंटीजन इतना ताकतवर होता है कि वो जो करना चाहता वो कर लेता, मेरे को मार डालता, या तो एंटीबॉडी इतनी ताकतवर होती कि वो मैं उसको मतलब एंटीजन को किसी भी तरह से ख़त्म कर देती। पर जो टाइप थ्री हाइपर सेंसिटिविटी है वो एक बहुत रेयर केस होता है जिसमें एंटीजन और एंटीबॉडी दोनों की पावर एकदम इक्वल है, ना ये इसको ख़त्म कर सकती ना वो इसको ख़त्म कर सकती। तो इसमें बॉडी क्या करती है, एंटीबॉडीज जो होती हैं वो एंटीजन के साथ मिलके एक चीज़ बनाती हैं जिसको बोलते हैं एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स। और ये जो एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स होता है इसका डिपोजिशन होता है किडनी की ग्लोमेरुलर बेसमेंट मेम्ब्रेन पे। कहाँ पे? किडनी की ग्लोमेरुलर बेसमेंट मेम्ब्रेन जो कि किडनी का पार्ट है। तो ये एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स वहां जाके डिपॉजिट हो जाता है और इसी वजह से ये नेफ्राइटिस की ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस की कंडीशन आती है जिसको नेफ्रोटिक सिंड्रोम बोलते हैं। और इसी वजह से जो maltreated cases of fever होते हैं उनकी किडनियां फेल हो जाती हैं। आपने देखा सुना होगा ना, अपन के कई रिश्तेदार, आप अगर मेरे को सैकड़ों हजारों की तादाद में देख रहे होंगे, आपके सैकड़ों रिश्तेदार आज तक इस कंडीशन में मर चुके हैं।
आप हॉस्पिटल जाते हैं, आप उनको आईसीयू के अंदर वेंटिलेटर पे मल्टी ऑर्गन फेलियर के साथ देखते हो, और जब आप पूछते हो क्यों भाई क्या हो गया था, तो वो बोलते हैं अरे कुछ नहीं, बुखार आया था, डॉक्टर कह रहा है बुखार बिगड़ गया। बुखार क्यों बिगड़ा? क्योंकि उसके शरीर में इतनी ताकत नहीं थी, उसके एंटीजन एंटीबॉडी ने साथ में मिलके कॉम्प्लेक्स बनाया बॉडी ने, बॉडी को बचाने को, और वो किडनी के अंदर डिपॉजिट कर दिया ग्लोमेरुलर बेसमेंट मेम्ब्रेन में। अल्टीमेटली इसको नेफ्राइटिस हुआ, इसकी किडनी से प्रोटीन पास होने लग गया, इसकी किडनियाँ फेल हो गई, और ये जो है किडनी फेल होने के बाद एक सिलसिला चालू होता है मल्टी ऑर्गन फेलियर्स का, और इसलिए ये आदमी मरेगा, और वो मरा। तो this is the complication, that is why maltreated fever का कॉम्प्लिकेशन नेफ्राइटिस है। उसी तरीके से कई बार जो fever होता है उसको एक समय तक अगर रिजॉल्व नहीं करते और बहुत ताकतवर हो जाता है तो वो ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस कर जाती हैं उसकी सारी की सारी जो पायरोजेंस होते हैं, और वो ब्रेन में जाके कहीं ना कहीं मेनिंजाइटिस की कंडीशन पैदा करते हैं, और सब्सिक्वेंटली पेशेंट जो है हल्के फुल्के कोमा से डीप कोमा में जाता है, और फिर वो शायद कभी रिकवर नहीं हो पाता, बहुत रेयर केस में हो पाता है। तो दोस्तों ये एक वीडियो था सिर्फ उस राम कहानी के बारे में कि आपको fever के केसेस के अंदर आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। और देखिए लगभग हो गए हैं 36 मिनट, और मुझे पूरा विश्वास है कि इन 36 मिनट के अंदर मैंने आप लोगों का जो परसेप्शन है रिगार्डिंग fever उसको पूरी तरह से चेंज कर दिया। दोस्तों देखिए मैं fever बताऊंगा, दवा भी बताऊंगा, पर वो आपके इतने काम नहीं आएगी। क्यों ना आप खुद उसको हंट करना सीख लो आप खुद, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं आपके पास वही fever आएगा जो मैं ही बताऊं या जिसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं कि आपके पास वही केस आएंगे। तो मैं आप लोगों को कुछ ऐसी एक चीज़ देना चाहता हूं जो यूट्यूब पे लाखों लोगों का भला करे। तो दोस्तों ये एक छोटा सा नहीं काफ़ी लंबा वीडियो था कि what should be our approach in case of fever. तो दोस्तों ये एक अलग से प्लेलिस्ट बना रहा हूँ मैं fever के ऊपर, जिसका ये पहला वीडियो है, और आगे fever पे बहुत बड़ा टॉपिक है दोस्तों, एक वीडियो में नहीं होगा कवर fever. अलग अलग टाइप के fever की जब बात करने बैठेंगे तो बहुत डिटेल में बात करनी पड़ेगी, और उसके लिए अलग अलग वीडियो आएंगे, तो वो सारे वीडियो इस प्लेलिस्ट में आ जाएंगे। आप समय समय पे चैनल पे आके प्लेलिस्ट देखते रहिएगा, मैं अलग अलग प्लेलिस्ट बनाता रहता हूँ आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होती है, तब तक के लिए नमस्कार।